हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है SBG Study में आज की इस वीडियो में हम Determinant Chapter के कुछ और Topic आज यहाँ पर कराएंगे जिसमें की क्या होगा Area of the Triangle, Minor and Cofactor कैसे निकाले जाते हैं इस वीडियो में आज हमें यही बताएंगे कि Area of Triangle, Minor and Cofactor आप कैसे निकाले तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे Area of a Triangle, Area of Triangle कैसे निकालते हैं Determinant में Let हमें यहाँ पर दी हुए Given Vertices, हमें इस Triangle की Vertices दी हुई है X1, Y1, X2, Y2 and X3, Y3 हमको यहाँ पर इसकी Vertices दी हुई है तो इसका जो Area होगा, वो होगा Half, इसका Determinant of X1, X2, X3, Y1, Y2, Y3, 111 तो यहाँ पर इन Points को हम रख देंगे और इसका Determinant निकालने के बाद Half से Multiply कर देंगे तो Area of Triangle क्या होगा? Half, Determinant of X1, X2, X3, Y1, Y2, Y3 and 111 इसका Determinant निकालके इसको Half से Multiply करेंगे, तो यह होगा Area of a Triangle उसके बाद आता है, इसमें Minor, हम Minor कैसे Find Out करते हैं और Minor क्या होता है? तो Minor क्या होता है? Minor होता है, The Determinant that is Left, जो Determinant बचे by Canceling the Row and Column, जो by Canceling the Row and Column intersecting at a particular element is called the Minor of the Element, Minor of an Element Aij is Denoted by Mij, Aij का जो Minor होगा, वो Mij से Denote किया हैगा, तो यह क्या कहता है? The Determinant is Left, जो Determinant बचे, after Canceling, Canceling the Row and Column of a Particular Element, जैसे कि हमें A11 का Minor निकालना है, Minor of A11, A11 का हमको Minor निकालना है, तो हम इसकी Row को और इसकी काट देंगे, और उसके बाद जो Determinant बचेगा, उस Determinant को Solve करके, जो Value आएगी, वो होगा Minor of A11, Means, A11 का अगर हमको Minor निकालना है, तो इसकी वाली Row को, इसकी Column को हम यहाँ पर काट देंगे, उसकी बाद जो Determinant बचेगा, जैसे A22, A23, A32, A33 यहाँ पर बचेगा, इसका Determinant को हम निकाल लेंगे, तो वही होगा Minor of M11, ऐसे ही अगर हम Minor of किसी और चीज का, किसी और Element का निकाले, जैसे कि अगर हम निकाले, Minor of A12 का निकालते हैं, तो A12 का जो Minor होगा, वो क्या होगा, M12, तो M12 क्या आएगा, M12 जैसे A12 का निकालेंगे, तो इसकी Row को काट देंगे, और इसकी Column को काट देंगे, उसके बाद किसने Element बचेँगे, ये दो, और ये दो, ये दो Element बचेंगे, तो A21, A31, और ये भी कट गया, ये भी कट गया, तो यहाँ पर ये दो Element और बचे, A23 and A33, तो यहाँ पर ये बन जाएगा, ऐसे Minor of A12 का Minor ये निकालेगा, मीज़ ये Satisfy रहता है, The Determinant that is Left, जो Determinant बचें, आफर Canceling the Row and Canceling the Column, रो और को Cancel करने के बाद, जो Determinant बचें, वो ही होगा, Minor कहलाएगा वो, अगर यहाँ पर किसी भी Determinant का Order, अगर किसी भी Determinant का Order N है, तो उसके जो Minor का Order होगा, इसके जो Minor का, Minor के Determinant का Order होग तो यह एक घड़ जाएगा इसका Order, तो एक घड़ जाएगा, तो N-1 उसका Order आएगा, इसके बाद आता है कि Cofactor क्या होता है, तो चलिए देखते हैं, Cofactor क्या होता है, तो यहाँ पर Cofactor होता है, वो होता, The Cofactor of an Element Aij is Denoted by Cij, तो कोई भी Cofactor किसी भी Element का Cofactor है, वो denote करेग Cij से, जैसे Aij का, जैसे A12 का, जो Cofactor होगा, वो C12 होगा, तो उसका जो Cofactor equals to क्या होगा, minus 12 the power I plus J into Mij, Mij क्या है, यहाँ पर Mij है, minor of the element Aij, तो जैसे कि अगर हमें निकालना है, Cofactor of 12, 12 का निकालना है, तो यहाँ पर 1, यहाँ पर 2, तो 3 हो जाएगा, minus 1 आएगा, और इस निकालते हैं, तो यहाँ से Cofactor भी निकल जाएगा, उसके बाद कुछ important जो बात है, वो आपको ध्यान रखनी है, जैसे कि जो first है, the sum of product, मतलब उनके product का sum of the element of any row, किसी भी row और उसकी corresponding Cofactor, कोई भी हमें जैसे की determinant दिया हुआ है, तो उसका हमको जो row का, किसी एक row को उठान है, कोई जो एक row उठाएंगे, उसके जो element and उसकी जो Cofactor है, जैसे A11 और C11 का multiplication and adding, तो सारे जो rows हैं, उनको इस तरीके से हमको add करना है, तो उनका जो वो equal to होंगे, determinant के, जैसे कि हम जैसे कि किसी को उसका determinant निकालेंगे, वो equal to होगा इसके, जैसे कि कोई भी determinant की value अगर, यह determinant की value है, तो वो equal to होगी, A11 element, element of 11, cofactor of 11, plus element of 12, cofactor of 12, plus element of 13, cofactor of 13, means, किसी एक row का, या किसी एक column का, हमको यहाँ पे लेना है, किसी, मतलब यहाँ पे लिखा हो, element of any row, तो row का, कोई एक row ली, जिसमें A11, A12, A13, और समें उनके साथ multiply कर दी, A, C, cofactor के साथ, तो उनका जो sum होगा, वो equal to होगा, determinant के, जो उसका determinant की value आएगी, उसी के equal, इसकी भी value आएगी, उसके बाद आती है, second, second क्या कहता है, the sum of product of element of any row with corresponding cofactor of another row is equal to 0, इसमें क्या कह रहा है, कि अगर हमने element किसी एक row के लिए है, और cofactor किसी अलग row के लिए है, तो उनका अगर multiply करके, उनका sum क करेंगे, तो उसकी value 0 ही आएगी, जैसे यहाँ पर हमने a11, a12, a13 लिया है, और यहाँ पर cofactor second वाली row का लिया है, और element first वाली row का लिया है, तो इसका जो sum होगा, इन दोनों की multiply cofactor और element की multiply करने के बाद, इनका sum होगा, वो equal to 0 होगा, तो इसमें आपको ये बात है, आपक triangle कैसे निकालते हैं, minor कैसे निकालते हैं, और cofactor कैसे निकालते हैं, फिर मिलेंगे किसी एक और नई वीडियो के साथ, thank you for watching this video.